Kawardha जिला कलेक्टर रमेश कुमार शर्मा ने गत सोमवार को कलेक्ट्रेट के सभा कक्ष में जिले के उन तमाम निजी अस्पताल संचालकों की बैठक ली, जिन्हें कोविड मरीजों के उपचार की अनुमति प्रशासन द्वारा दी गई है। उन्होंने सभी चिकित्सकों की बातें सुनी व समस्याओं पर विचार विमर्श करने के पश्चात दो टूक कहा कि कोविड उपचार के संबंध में शासन द्वारा जिन जिन सेवाओं को शुल्क निर्धारण किया गया है, उसी के अनुरूप ही शुल्क लिए जाएं। कोविड जैसे तनाव के समय पर जन सहयोग करते हुए सेवाओं को सुचारू रखने की कोशिश सबको करनी चाहिए। कलेक्टर शर्मा ने मरीजों की भर्ती संबंधी जानकारी रजिस्टर पर पंजीबद्ध करने, कोविड गाइडलाइन का पालन करने, मरीज को डिस्चार्ज करते वक्त समस्त विवरण सहित बिल देने, किसी कोविड संक्रमित मरीज के मृत्यु होने पर तत्काल इसकी जानकारी स्वास्थ्य विभाग को देने, डेली ऑनलाइन रिपोर्टिंग करने, रेमडेसिविर इंजेक्शन की आवश्यकता जिन मरीजों को पड़ रही है उनके नाम डिस्प्ले करने व निर्धारित शुल्क पर इलाज करने के निर्देश दिए हैं। उल्लेखनीय है कि कोविड महामारी के समय में शासकीय अस्पतालों के साथ साथ निजी अस्पतालों में भी मरीजों को इलाज मुहैया हो सके, इस उद्देश्य से इच्छुक निजी अस्पतालों को कोविड मरीजों के उपचार की अनुमति प्रदान कर दी है। इसके लिए जिले के पांच निजी अस्पतालों को स्वास्थ्य विभाग के माध्यम से अनुमति दी गई थी, लेकिन एक अस्पताल की अधिक राशि वसूलने संबंधी शिकायत प्राप्त होने पर जांच टीम भेजकर जांच करने पर शिकायत सही पाए जाने के कारण नोटिस देकर नए कोविड मरीजों की भर्ती न करने का निर्देश दिया गया। इसके पश्चात उक्त अस्पताल प्रबंधन की ओर से माफीनामा प्रस्तुत कर पुनः अवसर देने का निवेदन किया है। फिलहाल उक्त निवेदन पर अनुमति देने संबंधी सकारात्मक विचार किया जा रहा है। Bureau report, J news, Kawardha.